दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे।
क्या सच में वो जय वीरू अब एक नहीं है? कहने की ज़रूरत नहीं कि पिछले 18 जून को सनी देओल के इकलौते बेटे karandeol की शादी थी। करण ने उनकी गर्लफ्रेंड drishaachary से शादी की। dharmedra की पोते करण की शादी धूमधाम से हुई। इस मौके पर बॉलीवुड की मशहूर हस्तियां तो मौजूद थी, लेकिन खुद अमिताभ बच्चन मौजूद नहीं थे। अब तक dharmedra परिवार के पोते के शादी के कई सारे वीडियो वायरल हो चुकी है। कभी सनी देओल और करण डांस कर रही है तो कभी सेलिब्रिटीज़ की पोस्ट वायरल हो रही है। इस शादी में जहां कई हस्तियां मौजूद थी, वहीं dharmedra की पूर्व परिचित और अच्छे दोस्त अभिनेता अमिताभ बच्चन और उनका परिवार इस शादी में शामिल नहीं हुआ। वहीं dharmedra और अमिताभ की जोड़ी बड़े पर्दे पर काफ़ी सफल और पॉपुलर रहा। एक समय दोनों ने जोरदार प्रदर्शन किया और दोनों की तारीफ भी हुई, लेकिन शादी जैसी ग्रैंड पार्टी से बच्चन परिवार नदारद रहा। तो क्या दोनों परिवार के बीच दरार है? क्या पुराना विवाद या अनजाने कारण? ये अभी तक पता नहीं चला है कि बच्चन परिवार ने dharmedra की इनविटेशन के बावजूद क्यों नहीं आया। इनसाइड न्यूज़ के तौर पे आशंका है कि अमिताभ आतंकवाद के डर से शादी में शामिल नहीं हुए होंगे, क्योंकि इसी साल मार्च तक अमिताभ बच्चन, मुकेश अंबानी और dharmedra के घर को बम से उड़ाने की धमकी दी गई थी। इसके बाद से नागपुर और मुंबई के पुलिस प्रशासन की नींद उड़ी हुई है। क्या अमिताभ ने सुरक्षा की दृष्टि से ही निमंत्रण सहेजा था? हालांकि घटना का वास्तविक कारण ज्ञात नहीं है, लेकिन कई लोग अनुमान लगा रहे हैं कि ये मामला हो सकता है। ऐसे और अपडेट्स पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.